नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि आटोमेटिक और मैनुवल कार में क्या डिफ्रेंस होता है यानि कि क्या अंतर होता है और कौन सी कार लेना फायदे का सौधा होगा आटोमेटिक कार अच्छी होती है या तो चलिए इस वीडियो में हम आपका सारा डाउट क्लियर करने बाले हैं। दोस्तो कई कार निर्माता कमपनी मैनुल कार के साथ साथ आटोमैटिक गियर बाक्स के आपसन के साथ कारें लांच कर रही है। नर्मली आटो मैनुल टांस्मिशन सबसे सस्ता गियर बाक्स होता है। दोस्तो आटो इंड्रेस्टी में हर साल नई टेकनोलाजी देखने को मिल रही है। आज कल जो कारें लांच हो रही हैं वो एडवांस टेकनोलाजी से लैस हैं। काई कार निर्माता कमपनी मैनुल कार के साथ साथ आटो मैटिक गियर बाक्स के आप्सन के साथ कारें लांच कर रही है। नर्मली आटो मैनुल टांस्मिशन सबसे सस्ता गियर बाक्स होता है। वही आज कल कारों में 80 और CVT गियर बाक्स भी आ रहा है। अक्सर लोग नहीं जानते हैं कि automatic और manual gearbox में क्या अंतर होता है और ये भी नहीं जानते हैं कि इसमें कौन सी सबसे ज़्यादा फायदे मंद होती है तो दोस्तों आईए जानते हैं इसी के बारे में दोस्तो हम आपको बता दें कि आटोमेटिक गियर बाक्स वाली गाड़ियों मैनुल की तुलना में लंबे सफर में ज़्यादा कमफर्ट होती है क्योंकि आपके लंबे सफर में बार बार कलच दवा कर गियर चेंज करने की जड़ूरत नहीं पड़ती है इसमें इंजन की जरूरत के हिसाब से आटोमेटिक गियर बदल सकते हैं वहीं मैनुल गियर बाक्स की कारें जो होती है ज़्यादा भीड़ भाड़ और खराब रास्तो पर आटोमेटिक कारों को चलाना ज़्यादा आसान रहता है इसके अलावा अगर कोई कार चलाना सीख रहा है तो उसके लिए आटोमेटिक कार ड्राइव करना आसान रहता है क्योंकि उसमें केवल एक्सिलेटर दवाना पड़ता है रख रहता है स्टेरिंग इतना ध्यान देना पड़ता है इना कि बार बार स्पीड के हिसाब से खुद गियर चेंज नहीं करना पड़ता है मैनुल गियर बाक्स वाली कारें आटोमेटिक गियर बाक्स वाली कारों के मुकाबले कम खर्चा मांगती है और ये कम मेंटिनेंस में अच्छा चलती है यही नहीं मैनुल कारों का माईलेज भी इस आटोमेटिक वाली वेरियंट से अच्छा होता है हील स्टेशन पर जब इंजन को जादा पावर की जरूरत होती है उस समय आटोमेटिक कार में मुस्किल आ सकती है लेकिन मैनुल कार आपको कभी दोखा नहीं देगी आटोमेटिक कारों की तुलना में मैनुल काफी सस्ती भी होती है दोस्तों तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि आपका डाउट क्लियर हो गया हुआ कि आटोमेटिक कार और मैनुल कार में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों मैं आज़ा करता हूं कि आपको वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए